आये इस बार हम लोग कोशन करेंगे और अग्यू कर ऑग्यू करने के लिए हमारको कुमुिलिोटी फ्रिक्वेंस चाहिए एक less than community frequency और दूसरी more than community frequency तो हमारकास कोशन है marks अद्हें आक पर कुमुल प्रिक्वेंसूज में सिंपल है तो अब सबसे पहले हमार को चाहिए है less than और more than less than cf और more than cf अब less than cf और more than cf कैसा calculate करेंगे यह देखें सबसे पहले 5 का 5 लिखेंगे और cross add करेंगे 5 plus 10 15 15 plus 20 35 35 plus 15 50 50 plus 5 55 अब more than more than calculate करेंगे down से नीचे से नीचे से cross addition करेंगे इसको तो 5 का 5 लिखेंगे हम 5 plus 15 20 20 plus 20 40 40 plus 10 50 50 plus 5 55 ठीक है ना तो cf हम लोग बनाए cross addition उपर से करके more than का cf बनाए नीचे की value लिखे ऐसा cross addition करके clear अब इसे हम लोग क्या करेंगे grab में shift करेंगे तो हमारा minimum maximum number अगर इसे सबसे देखा जाए तो 5 है 55 है तो हम लोग 10 के difference से जाएंगे थोड़ा असान हो जाएंगा 5 से भी जा सकते है लेकिन थोड़ा बड़ा हो जाता तो ठीक है 5 से जाएंगे 55 ठीक है इधर marks उदर number of student next अब ये देखो less than में 0 to 10 में पहला number 5 है 0 to 10 में पहला number 5 इसो point कर लिया हम दो second 10 to 20 में 15 है 10 to 20 में 15 इधर पर point कर लिया हम दो फिर 20 से 30 में 35 है 35 ये रहा 35 चलो next 30 से 40 में 50 है 50 बोले तो ये point कर लिया हम दो फिर उसे बाद 55 ठीक है अब इसो क्या करींगे mix कर लिएंगे less than cf ठीक है अब जिस तरह less than का करें उसी तरह more than का भी graph बनाएंगे 0 to 10 में 55 है 0 to 10 में 55 ये रहा फिर 50 फिर उसे बाद 40 फिर उसे बाद 20 फिर उसके बाद 5 अब इसको भी mix करेंगे उपर से ये more than cf ये जो point बीच में कट गया रहा ना ये तुम्हारा औगिव है ठीक है तो कभी भी तुम्हार को अगर औगिव दिया तो सबसे पहले तुम लोग series frequency लिए के table बनाएंगे less than cf करेंगे फिर more than cf करेंगे और less than more than के लिए graphs बनाएंगे ठीक है तो ये हो गया हमारा औगिव का झाल